दोस्तों, क्या आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर IRCTC rail connect application का इस्तेमाल करते हैं? अगर आप इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हैं और आप अपना यूज़र नेम और password भूल चुके हैं तो आखिरकार irctc ka username और password कैसे पता किया जाता है? जब आप इसे ओपन करते हैं और लॉगिन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपसे यूज़र नेम और password पूछा जाता है। जैसा कि हम यहाँ पर अपना यूज़र नेम password डाल देते हैं। उसके बाद यहाँ पर ये कैप्चा दिया जाता है, इस कैप्चे को आपको फिलअप करना होता है। तो हम यहाँ पर ये कैप्चा फिलअप कर देते हैं जिस प्रकार से ये टाइप है। तो मैंने यहाँ पर ये कैप्चा फिलअप कर दिया। फिलअप करने के बाद लॉगिन पर क्लिक करते हैं। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम आ जाता है, please enter valid user name और password. तो अगर आपके सामने इस तरीके से प्रॉब्लम आ रहा है तो इसे आप आसानी से सही कर सकते हैं, आस-, आसानी से अपना यूज़र नेम और password पता कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर मिल जाएगा फॉरगेट अकाउंट डिटेल्स, आपको इस पर टच करना है। जैसे आप इस पर टच करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा enter IRCTC username, email ID या Mobile नंबर। तो आपको जो भी पता है, जैसे आपको यूज़र नेम पता है पर वो रॉन्ग बता रहा है, तो यहाँ पर अपना ईमेल आईडी या अपना Mobile नंबर डालेंगे जिस Mobile नंबर का आपने यूज करके बनाया हुआ है। तो हम इस पर क्लिक करेंगे और हम यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डाल देते हैं जिस ईमेल आईडी का मैंने यूज करके बनाया हुआ है। तो मैंने अपना ईमेल आईडी फिलअप कर दिया है। ये कैप्चा दिख रहा है, कैप्चा को यहाँ पर फिलअप करना है। तो यहाँ पर जिस प्रकार से टाइप है उस प्रकार से आपको फिलअप करना होगा। तो हम यहाँ पर ये कैप्चा फिलअप करते हैं। फिलअप करने के बाद फिर आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको मिल जाएगा नेक्स्ट, आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपको बताया जाएगा verification code is send to your email, register email ID. इस ईमेल आईडी पर आपको एक कोड भेजा गया है, या आप Mobile नंबर डालेंगे तो उस पर एक कोड भेजा जाएगा। तो हम यहाँ से ओके करेंगे। ओके करने के बाद हमारे पास इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर आपको मिलेगा इंटर ओटीपी, तो आपको एक ओटीपी फिलअप करना है, यहाँ पर डाल देना है। ओटीपी आपके verification code is send your email ID, यानी कि आपके ईमेल आईडी पर एक कोड भेजा गया है IRCTC rail connect application की मदद से। तो यहाँ पर आपको अपना नोटिफिकेशन पैनल नीचे करना है। तो हमारे पास ये ओटीपी आ चुका है जैसा कि देख सकते हैं। तो यहाँ से हमको करना क्या है, इस पर क्लिक करना है। तो जो भी इसमें ओटीपी लिखा हुआ है उसे आपको देख लेना है। तो हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो ओटीपी लिखा हुआ है वो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है तो यहाँ पर देख लेते हैं। ये लिखा हुआ है पैंतीस दस तीस। तो इस पर क्लिक करके कॉपी करेंगे पैंतीस और दस और तीस, तो यहाँ पर डाल देंगे पैंतीस दस तीस। उसके बाद यहाँ पर आपको बताया जाएगा न्यू password और कंफर्म न्यू password. जो भी आप password यहाँ पर सेट करना चाहते हैं आप एक अपना नया password सेट करेंगे। तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप एक अपना नया password बना लेंगे, वही password आपको यहाँ पर फिलअप करना है। और आपको ये कैप्चा दिख रहा है, ये कैप्चा आपको यहाँ पर फिलअप करना है। मैंने अपना password बना लिया है। उसके बाद नीचे मिल जाएगा सबमिट, आपको सबमिट पर क्लिक करना है। आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा, योर password change सक्सेसफुली, जैसा कि आप देख सकते हैं।
आपके पास एक मैसेज भी आएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आ चुका है अब आपका password change सक्सेसफुली और आपका यूजर आईडी भी यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है कि आपका यूजर आईडी ये है। अगर आपको यूजर आईडी यहाँ पर नहीं मिलता है तो आपको ओके करना है। ओके करने के बाद आप लॉगिन के पेज पर आ जाएंगे। अब आपको अपना मेल ओपन करना होगा जहां पर आपका ओटीपी आया हुआ है। तो यहां पर आपका यूजर आईडी भी देखने को मिल रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये आपका यूजर आईडी है। अब आपको यहाँ से क्या करना है, आपको यहाँ पर लॉगिन पर आ जाना है। आपको यहाँ पर यूजर नेम पर अपना यूजर नेम डाल देना है, जो भी आपका यूजर नेम हो। यहाँ पर आप जो password बनाए हुए हैं, जो आपने password नया बनाया हुआ है वो आप यहाँ पर डाल देंगे। तो हम यहाँ पर जो password नया बनाए हुए हैं वो हम यहाँ पर डाल देंगे। डालने के बाद आपको ये कैप्चा दिख जाएगा, इस कैप्चे को आपको यहाँ पर फिलअप करना है और आपको ये कैप्चा जिस तरह से दिख रहा है उस तरीके से आपको डाल देना है। तो ये कैप्चा कुछ इस प्रकार से लिखा हुआ है, तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है। उसके बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे आपका यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से पेज आ चुका है। जैसा कि आप देख सकते हैं आ चुका है जनरेट पिन और आ जाएगा कंफर्म पिन। आपको यहाँ पर एक अपना पिन बना लेना है, जो भी आप बनाना चाहते हैं, चार अंकों का, छह अंकों का, तो यहाँ पर हम बना लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको इस पर कन्फर्म पर क्लिक करना है, वही पिन आपको यहाँ पर डाल देना है। अगर आप अपना यहाँ पर फिंगरप्रिंट अटैच करना चाहते हैं तो यहाँ पर इसे क्लिक करेंगे, नहीं तो आपको सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे आप इस सबमिट पर क्लिक करेंगे ओके कर देना है। जैसे आप इसे ओके करेंगे, ओके करने के बाद आपका जो अकाउंट होगा वो यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब आपके सामने लॉगिन इन्फॉर्मेशन का पेज नहीं आ रहा है। अब आप यहाँ पर आसानी से कोई भी आप टिकट बुक कर सकते हैं। माई अकाउंट पर क्लिक करके अपने अकाउंट की सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। अगर आप यहाँ पर ट्रांजैक्शन देखना चाहते हैं तो ट्रांजैक्शन भी आप देख सकते हैं। आप मोर इन्फो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो इस तरीके से आप अपने IRCTC rail connect application का अपना यूजर नेम और password पता कर सकते हैं या आप उसे फॉरगेट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना।